तो बाइस स्वागत आप सभी का मेरी एक नई वीडियो पर तो मैंने मंगाया है एक गैस्ट और भॉब तो चलिए इसके अन्बॉक्सिंग करते हैं यह है लाइफ लॉंग का प्रोड़क्ट तो देखते हैं कैसा है अंदर से तो खोलते हैं और यह मेरी बिल्ली है इसको भी ज केमरमेन थोड़ा आगया जाईए दिखाने के लिए तो ऐसा कुछ आता है यह ओके यह वाली बैटरी लगती है इसमें सथ बैटरी भी आ रही है इस बार क्योंकि यह है ऑटमेटिक वन इगनाइट अपने आप होए करेगा काफी हैवी है ग्यारा की लोग आए ओके पीछे से दिखाईए पीछे से कुछ ऐसा दिखता है यह पीछे से ओपन है चलिए इसको थोड़ा खोल लेते हैं पहले अब फोकस करें तो यह है अपना लाइफ लोंग का फूर बर्नस टॉब मैं विजे सेल्स पी गया था वहाँ पर एक्चुली यही बर्नर अराउंड 20,000 का था बट लाइफ लॉंग का अराउंड मुझे 5800 का पड़ गया है विद ऑटोमेटिक वन गाइज मैंने फाइनली पूरा भार निकाल लिया यह अभी सोफे पर रखा तो कुछ ऐसा दिखता है इसमें यह फोर बर्नर है यह वाला सबसे बड़ा है यह यह दो स्मॉल है यह एक मीडियम है और यह चारो नॉब है इनको दवा के आप स्टार्ट कर सकते हो यह हाई है य प्रूसी सबका है और यह आटोमेटिक वालेवन है क्योंकि इसमें यह दिया हुआ है सब में और इसके साथ यह एक सेल भी मिली हुए है यह एक अच्छी बात है तो इसमें यह वाली सेल डलेगी और एक महीना तो काटी देगी एक से तो चलिए इसको गैस पर लगाते हैं और देखते हैं कैसा काम करता है फिर मिलते हैं तो गाइस जैसे ही आप देख सकते हैं गैस लग चुकी है और यह बहुत ही साही लग रही है लगने के बाद और यह हमारे पास ऐलिका की चिमनी भी है तो इसको अब चलाते हैं मैंने बैटरी वेटी लगा दी गई है सिलेंडर से भी कनेक्ट कर लिका है तो यह वाले बटन से होगा फर्स चालू थोड़ा हिटन मीस है देखिए चालू हो गया एक बारी में यह चल गई है वह भी चल गई है अब यह सेकंड नमर की रह गई है लोकर इससे लोग हो जाती है पूरी अगर हम डाउन करते हैं तो यह पूरा लोग हो गई यह भी लोग हो गई उसको लोग करने उसको भी लोग कर लो से एक बार मैं चेक करता हूं फिर बताता हूं अपडेट तो गाइस फाइनली चारो जल गई है थोड़ा टाइम लगा थोड़ा समझने में बट नाव इट्स ओल वरकिंग इस यू कें सी तो यह पूरी लोग कर सकते हम चारो लोग हो गई है और हाई करनी है यह है फास्ट बर्नर सबसे बड़ा बर्नर उसके बाद है यह वाला बर्नर मीडियम और वो दो छोटे बर्नर है तो guys that's it for the video अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो जरूर subscribe कीजिएगा and like करेगा, thank you for watching bye bye, stay tuned